नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर लिपिका मेहता है। आज हम ESR Kya Hota Hai, ये क्यों किया जाता है और यह कैसे होता है, इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न जो हमको उसका आंसर देना है वो है ESR Kya Hota Hai. तो देखिए, ESR जो है यह एक टेस्ट है, ये एक ब्लड का टेस्ट है जो कि आपको कोई भी डॉक्टर लिख के दे सकता है। वो ज़्यादातर इस रूप में होता है कि आपको सीबीसी जब कराया जाता है तो साथ में उसमें ESR भी इंक्लूड कर दिया जाता है। ESR जो टेस्ट होता है वो रेड ब्लड सेल्स जो हमारी बॉडी में लाल कोशिकाएं होती हैं उसका एक टेस्ट होता है। ये जो टेस्ट है वो ज़्यादातर इसलिए कराया जाता है कि बॉडी में जान सकें कि क्या कुछ कमी महसूस हो रही है या फिर क्या कुछ इन्फेक्शन चल रहा है बॉडी में, उसके बारे में हमको एक रफ आइडिया यह टेस्ट दे दिया जाता है। आ, ये जो टेस्ट है ये ब्लड के फॉर्म में, मतलब आपकी बॉडी से ब्लड निकाल लिया जाता है और जो ब्लड है उसकी जांच होती है। यह यह जो टेस्ट है इसका जो रिपोर्ट होती है वो आपको एक दिन में आपको मिल जाती है। इसके लिए आपको कम से कम ब्लड की ज़रूरत होती है। जब सीबीसी किया जाता है तो वेन से ब्लड जो निकाल लिया जाता है उसी में ही यह ESR test साथ में कर लिया जाता है। यह जो टेस्ट है ये क्यों किया जाता है उसका जानना हमें बहुत ज़रूरी है। तो ये जो टेस्ट है ये इन्फ्लामेशंस, मतलब हमारी बॉडी में अगर कहीं भी किसी भी तरह से ऐसा लग रहा है कि कोई इन्फेक्शन हो गया है या फिर कहीं सूजन आ गई है या फिर कोई भी बॉडी में इन्फ्लामेशन हो चुकी है, तो उन समय पर, उस समय पर ESR test कराया जाता है। आपको अगर मैं इन्फ्लामेशन का मतलब समझाऊं तो आप क्या समझ सकते हैं कि एक जैसे कि आपको कोई भी कोई भी चीज़ ने काट लिया, जैसे कि आपको एक मच्छर ने काट लिया, तो जो मच्छर है वो जब काटेगा तो आपको क्या होगा कि आपकी जो स्किन होगी वो रेड हो जाएगी, आपकी जो स्किन है उसके अंदर क्या होगा वो थोड़ी गर्म लाल हो जाएगी, है ना, और उसके साथ थोड़ा गर्मिंग हीट महसूस होने लगेगी वहाँ पर। उसके बाद हम थोड़ी देर में देखते हैं कि वहाँ पर तो स्वेलिंग बहुत ज़्यादा आ जाती है, ठीक है। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये इन्फ्लामेशन, मतलब हमारी बॉडी में कोई भी इन्फेक्शन आता है तो हमारी बॉडी खुद इन्फ्लामेशन प्रोड्यूस करती है। तो यह जो टेस्ट है कि हमारी बॉडी में कोई इन्फ्लामेशन है, कोई इन्फेक्शन तो नहीं हो गया है, यह जानने के टेस्ट काम आता है। यह बहुत चीप टेस्ट है, इसलिए ये बहुत थोड़े फॉर्म में हमको ये बता देता है कि कहीं तो इन्फेक्शन है, कुछ तो इन्फेक्शन है, ये नहीं पता कहाँ पर है। अच्छा, ये किया जाता है कुछ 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 जगहों पर, तो मैं बताती हूँ। सबसे पहले आ, यह जो टेस्ट है मैंने बताया ना कि इन्फेक्शन के कॉजेज़ में किया जाता है, तो काफ़ी औरतें जो होती हैं उनको अर्थराइटिक पेन होता है, काफ़ी औरतें जो होती हैं उनको ऐसा होता है कि लीवर डिसऑर्डर्स, या मेल में भी हम देखते हैं लीवर डिसऑर्डर्स बहुत ज़्यादा महसूस होते हैं। आ, कुछ लोगों में जब आ, ये देखा जाता है कि कोई भी किसी भी चीज़ की वजह से बहुत दिनों से उनको बुखार आ रहा है लेकिन पता नहीं लग रहा, इस बुखार का क्या कारण है, तो उस समय पे भी ESR किया जाता है। कभी कभी ये नॉर्मल टेस्टिंग के दौरान भी किया जाता है, यह जानने के लिए कि शरीर में किसी भी तरह से कोई भी इन्फेक्शन तो नहीं है। तो देखिए, इस ESR जो टेस्ट है इसका फ़ायदा बहुत है हमको, क्योंकि यह जो ESR test है ना, उसके थ्रू हमको इतना ज़रूर समझ में आ जाता है कि कुछ तो शरीर में सही नहीं है। वह कुछ भी हो सकता है, आ, हो सकता है कि वो टांगों की दिक्कत हो, हो सकता है वो हार्ट की दिक्कत हो, हो सकता है वो ब्रेन की दिक्कत हो, हो सकता है कि वो घुटनों की दिक्कत हो, हो सकता है कि वो पेट में कोई दिक्कत हो, लीवर में कोई दिक्कत हो, या कहीं पे भी, मतलब इन शॉर्ट कि हमको ये ज़रूर पता लग जाता है कि कुछ इन्फेक्शन ज़रूर है। काफ़ी बार ESR जो है वो अनीमिया की कंडीशंस में भी किया जाता है, जब खून की कमी डॉक्टर बता देता है या HB की कमी बताता है डॉक्टर, तो उस टाइम पर भी एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट ये जो टेस्ट है ये किया जाता है। आ, ये जो टेस्ट है ये इसकी दो Reports आ सकती है, या तो ESR high हो सकता है या ESR लो हो सकता है। तो अगर ESR high होता है तो उसके कुछ लक्षण होते हैं, जैसे कि अगर आपका ESR high है तो यूजुअली जॉइंट पेन्स दिखते हैं, या फिर ऐसा लगता है कि there is weakness in the body, bone infections हमको देखने को मिलते हैं, रूमेटिक अफेक्शंस, रूमेटिक फीवर जो है वो ESR जब होता है बढ़ जाता है तो उसकी कंडीशंस में होता है। काफ़ी बार हम ऐसे देखते हैं कि जब ESR कम होता है तो यूजुअली वो सिकल सेल अनीमिया, मतलब अनीमिया बहुत टाइप के होते हैं, मतलब जब हमारे बॉडी में HB की कमी हो जाती है या फिर अनीमिया होता है, सिकल सेल मतलब जो RBC है, जो आपकी लाल कोशिका है, वो कैसी होती है, डिस्क शेप्ड होती है, मतलब वो एक डिस्क के समान होती है। लेकिन सिकल सेल अनीमिया में क्या होता है कि वो RBC जो आपका बन रहा है वो ढंग से नहीं बन पाता है और इसलिए उस समय पर जो ESR होता है वो कम होता है। Low ESR जो है हमको वो डिसप्रोटीनीमिया में भी मिलता है, मतलब अगर हमारी बॉडी में प्रोटीन को लेकर या तो प्रोटीन बहुत ज़्यादा हो जाते हैं या बहुत कम हो जाते हैं, या फिर प्रोटीन्स को लेकर कुछ प्रॉब्लम चल रही होती है बॉडी में, तब भी हमारा जो ESR है वो लो दिखता है। हम लोग इन्फेक्शंस, मेलिग्नेंसी, जैसे कभी-कभी काफ़ी बार देखा जाता है कि ट्यूमर्स जिनको लोगों को होते हैं ना, ट्यूमर्स के दौरान भी ESR जो होता है वो हाई हो जाता है। प्रेगनेंसी में कभी-कभी ये हाई होता है, तो ये कभी-कभी फिजियोलॉजी मतलब नॉर्मल भी मान माना जाता है। जब हम ESR test के बारे में बात करते हैं तो हमें यह भी तो जानने की ज़रूरत है कि ये कैसे होगा और आ, हमको क्या करना होगा और इससे पहले क्या खाना चाहिए, नहीं खाना चाहिए, या इस टेस्ट से पहले क्या प्रिकॉशंस रखने चाहिए। तो देखिए, जब भी आप ESR test कराने जा रहे हैं तो यूजुअली मैंने आपको पहले भी बताया कि ये CBC के दौरान ही हो जाता है।
सी सी बी सी में ही एक कंपोनेंट में ESR आ जाता है। लेकिन अगर आपको अलग से डॉक्टर लिख के दे रहे हैं कि आपको ESR जो है वो कराना है, तो उस समय पे आपका एक नॉर्मल, काफ़ी बार तो आजकल तो इतनी अच्छी टेक्निक आ गई है कि आपकी उंगली से नॉर्मल छोटा सा इतना सा ब्लड निकाल कर भी एक टिप मारते हैं और छोटा सा जो थोड़ा सा कम से कम इन्वेजिव टेक्निक लगाकर आपको फटफट ब्लड निकाल लिया जाता है। यूजुअली सीबीसी के दौरान तो मैंने आपको बताया कि आपको आपके वेन से ब्लड निकाल लिया जाएगा और टेस्टिंग कर ली जाएगी। अच्छा, यह भी एक क्वेश्चन आता है कि हमें क्या खाना चाहिए ESR से पहले और क्या नहीं। अगर आप शुगर का भी टेस्ट करा रहे हैं इसके साथ में, जैसे H B A one जी या फिर लिपिड प्रोफाइल करा रहे हैं या फिर कुछ और टेस्ट भी आप साथ में करा रहे हैं ESR के, तो उस समय पे बोला जाता है कि सुबह खाली पेट आप जाएं। लेकिन अगर आप ESR normally सिर्फ ESR test करा रहे हैं या सीबीसी करा रहे हैं, तो उसमें आपको यह नहीं बोला जाता है कि आप खाने पीने का कुछ अवॉइड करें, ऐसा कुछ नहीं है। आप पहले भी खा सकते हैं, आप बाद में भी खा सकते हैं, उसका कुछ खाने पनी खाने और पीने का कोई परहेज़ नहीं होता है। यह टेस्ट आपको दो मिनट लगता है, एक लैब टेक्नीशियन या लैब में जो भी पर्सन होता है वो आपका ब्लड ले लेते हैं और दो से तीन मिनट लगता है उनको ब्लड लेने में। आ, बहुत चीप टेस्ट है, सौ रुपये या डेढ़ सौ दो सौ रुपये में ये टेस्ट हो जाता है। अगर ESR पॉजिटिव आ जाता है तो उस पर्टिकुलर ऑर्गन के और टेस्ट करा लिए जाते हैं, यह पता लगाने के लिए कि दिक्कत उस ऑर्गन में क्या है। ठीक है, अगर आपको ESR से रिलेटेड और जानकारी चाहिए और आप इनके इसके बारे में और जानना चाहते हैं तो आप हमारी वीडियोस देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक्स हैं, तो आप वह वीडियो ज़रूर देखें और अपनी नॉलेज को अपडेट कीजिए। धन्यवाद।